Welcome to Trade with Probabilities इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ITC और VST Industries दोनों स्टॉक के टेक्निकल लेवर्स के बारे में और टेक्निकल लेवर्स के बारे में डिस्कसन करने से पहले मैं आपको बता दू कि दोनों स्टॉक का जो बिजनेस मॉडल है वो सेम है दोनों सिगरेट रिलेटेड़ ही इनका जो में बिजनेस है वो सिगरेट रिलेटेड ही है तो इस चीज़ को भी आप downloads के तोर पर रख सकते हैं और अब चलते है सीदे सबसे पहले ITC के चार्ट में तो ITC के चार्ट में सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह जो लोवर लेवल आप देख रहे हैं यहाँ पर यह वाली लोवर लेवल दोसो 1.99 के गरीब का यहाँ पर हमने आपको बाइंग सजेस्ट किया था प्रूफ के लिए आप इस वीडियो को जाके देख सकते है 217 और उसके बाद इसमें फिर से एक रिट्रस्मेंट लगी हुई है और अब इस रिट्रस्मेंट में क्योंकि ATC एक ऐसा स्टॉक है जिसमें मैक्सिमम लोगों की पोजेशन फशी हुई रहती है इसलिए ATC में अभी प्राइज लेवल जो है वो दूर के है बट आप यहा है और जो क्लोजिंग है वो 209.05 की है तो आने वाले टर्डिंग सेशन में आपको इसमें वेट और वाच की थियोरी अपनानी है और यहां पर आपको अगर बाइंग में जाना है तो नीचे के लेवल पे आपको अगें वही लेवल ही है वेलिड है 200-201 का जो लेवल है वो अगर आटिसे में नेक्स्ट वीक में भी मिलते है तो यहां से अगें यह गूड बाइंग ऑकोर्चुनिटी होगी बट अगर यहां से कि जिस तरह से यह चार दिनों की रेट कंडल के बाद यह लास्ट रेणिंग जे में आप देख सकते हैं बुलिश कंडल बनी है तो यह कंटीनिव रेली करता है तो इसमें जो क्रूशियल पॉइंट होगा वो 213.35 की होगी तो यहां पर अगर इस लेवल को ब्रेक आट करके इसके ऊपर में क्लोजिंग कर दे तो उसके बाद आप नेक्स्ट बाइंग के सोचते हैं जहां पर इसमें यह जो वर्टिकल लाइन आ इसमें आपको अपडेट जरूर करेंगे बट अभी के लिए फिलहार जो इस तरह की इसमें कंडिशन है वह हमने डिसकस कर दी इसे आप जरूर करके रख सकते हैं और अब इसके बाद नेक्ट चलते हैं वी एस्टी इंडस्ट्री यह भी सेम सीरेट रेलेटेड बिजनेस ही करता है और इसमें आप देख सकते हैं कि जैसा कि इस वर्टिकल लाइन के अंदर में ही ट्रेड ट्रैवल कर रहा है बट वी एस्टी में ऐसा नहीं है वीस्टी इंडस्री अप देख सकते हैं एक बार इसके उपर निकलने की कुशिश की थी यहां पर वह क्लोजिंग नहीं दे पाया और closing जो है वो again इस trend line के under में जाके हो गई बट अभी ऐसा नहीं है इसके आप देख सकते है कि फिर से जो slow slow rally हो रही है और last day भी जो rally हुई वो एक बड़े trend line को बड़े channel में ये travel कर रहा था एक downtrend के channel में ये बढ़े लंबे से travel कर रहा था बट लास्ट डे में आप देख सकते है कि इसके उपर निकल के closing भी हो चुकी है तो ये closing हो चुकी इसलिए ये बहुत ही important रहता है कि उपर को closing होना है तो 3296 की इसकी closing है आने वाले trading session में अगर market में थोड़ा सा भी अगर panic selling दिखी तो ये हो सकता है कि आपको retest होता हुआ दिख सकता है और 3240 या फिर 3230-3220 तक के levels भी आपको देखने को मिल सकते हैं अगर market में panic selling होई तो ये जो अगर panic selling होगी और ये अगर नीचे की तर नीचे की levels पे अगर आपको मिलेगा तो VST में एक अच्छी entry मिल सकती है आपको और ये as a buying opportunity आप इसे यूज कर सकते हैं और यहां पर आपको quantity थोड़ा सा add करना है क्योंकि आप देख सकते हैं कि इसमें जो बड़ा level है वह 3160-3170 करीब का था जहां से stock ने return भी लिया और अगेन थोड़ा सा अगर रेट्रेस्मेंट होता है तो वह भी एक good buying opportunity होगी और जब तक इस चैनल के ऊपर है VST Industries में एक बड़ी तेजी की उम्मीद है जो कि आपको यह अपर trend line दीख रही है 3505.7 यहां तक VST Industries में आपको price level देख सकता है अगर market में जो rally है वो continue इस तरह से stay रही तो तो I hope आपने VST Industries में level को note करके रख लिया होगा और ITC में भी तो दोनों stock में जो level है बहुत important है VST Industries already buying opportunity की तरह बढ़ रहा है जहां पर अगर यह rally continue रही तो यह इसमें जो आप target के तौर पर यूज़ कर सकते हैं वो 3505.7 का level है और अगर थोड़ा सा भी retracement होता है तो वो भी एक good buying opportunity होगी उसे भी आप adding करने के लिए यूज़ कर सकते हैं तो I hope आपने levels को note करके रख लिया होगा और इस तरह के advance में जो levels है वो हम लगादार discuss करते रहते हैं अलग-अलग stock में timely तो इसका benefit लेने के लिए चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करके रख सकते हैं